Hello everyone, welcome to GKToday. स्वागत है आप सबका GKToday के प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम आरजू कक्कड़ है और इस सेशन में मैं आपके साथ जो डांस फॉर्म्स न्यूज़ में रहे हैं उनको कवर करूंगी in detail with pictures. Pictures भी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, वो ना माइंड में रह जाती हैं, ठीक है। तो अच्छे से चीज़ों को कवर करेंगे, लेकिन शुरू करने से पहले एज यूजुअल जब मैं कोई भी टॉपिक अगर हम अब लें तो पहले एक बार ये देखते हैं ना कि किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उस पर्टिकुलर टॉपिक में से, ताकि अपना ओरिएंटेशन जो है वो डायरेक्शन जब आप पढ़ रहे हैं तो वो उसी साइड हो, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालिसिस करते हैं, उनकी देखते हैं एनालिसिस कि किस तरीके से, अ, पिछले कुछ सालों में क्वेश्चन पूछे गए हैं। लेकिन यहाँ पर हम डांस फॉर्म्स पे, अ, बेसिकली वो जो क्वेश्चंस एसोसिएटेड है इस पर्टिकुलर सेगमेंट से वो लेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, 2019 में SSC CGL के अंदर ये एग्जाम क्वेश्चन पूछा गया था कि Bhavai is a traditional dance form of, मतलब क्या है, मतलब ये है कि आप ऐसा क्वेश्चन तो बहुत एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कोई डांस फॉर्म आपको दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि ये डांस फॉर्म कौन सी स्टेट से एसोसिएटेड है। तो जैसे ये डांस फॉर्म, अब चार ऑप्शन दे दिए, राजस्थान, बिहार, पंजाब या फिर महाराष्ट्र। तो Bhavai is a traditional dance form of Rajasthan, तो ऑप्शन 1 जो है वो इसका करेक्ट आंसर था। 2011 में SSC combined graduate level exam के अंदर पूछा गया कि चार ऑप्शंस दे दिए अब आपको और ये बोल दिया, पहले क्या था डांस फॉर्म दे रखा था क्वेश्चन में, स्टेट पूछी थी, अब स्टेट दे दी है और क्वेश्चन ये है कि which of the following folk dance is associated with Rajasthan. State का नाम दे दिया और ये पूछा जा रहा है कि इनमें से ये folk dance आपके सामने लिखे हुए हैं या, अ, फॉलोइंग folk dance है, ये इनमें से कौन सा डांस है जो राजस्थान से एसोसिएटेड folk dance है। तो चार ऑप्शंस हैं आपके सामने, इसमें एक ऑप्शन दिख रहा होगा सुइसिनी, ये एक folk dance है जो कि राजस्थान से एसोसिएटेड folk dance है, ठीक है। अच्छा, फिर क्या है, देखो ये क्वेश्चन एक तो SSC CPO exam में भी पूछा गया था 2011 में और सेम यही क्वेश्चन रिपीट हुआ। मतलब क्या है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो हैं रिपीट भी होते हैं। SSC CGL 2015 में पूछा कि कुचिपुड़ी जो है इज अ डांस ड्रामा, ये एसोसिएटेड है कौन सी स्टेट से, असम, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा या फिर मणिपुर। तो कुचिपुड़ी जो है ये एसोसिएटेड है आंध्र प्रदेश से। Option 2 is the correct answer. मैं हमेशा बोलती हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में तो आंसर पे ज़्यादा फोकस नहीं देना है, मतलब कंप्लीट ऐसा होता है कि 100% आंसर ही आंसर देखे जाएं, वो देखना है। क्या देखना है कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जा रहे हैं, ये एनालिसिस करनी है, क्वेश्चन रिपीट होते हैं ये देखना है, टाइप, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, बस कितने तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्वेश्चन कितने टाइप्स हैं उसके, कैसे मोल्ड होके क्वेश्चन आ रहा है, ये ध्यान दो। अब जैसे 2011 में पूछा था कि Giddha is a form of dance associated with the state of, तो आप स्टेट मतलब ये तो इंपॉर्टेंट ही हो गया कि कोई भी डांस फॉर्म कौन सी स्टेट से एसोसिएटेड है वो आपको टिप्स पे होना चाहिए। तो गिद्दा जो डांस फॉर्म है वो पंजाब स्टेट से एसोसिएटेड है, तो ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। Bhangra is a dance of, SSC exam में ही पूछा गया था, कांस्टेबल जीडी एग्जाम 2013 के अंदर ये पूछा गया था कि भंगड़ा जो डांस है वो हरियाणा का है, राजस्थान से एसोसिएटेड है, दिल्ली से या फिर पंजाब से। पंजाब से correct, option four is the correct answer. फिर 2013 में ये क्वेश्चन था कि Dandiya is a popular dance of, ये गुजरात, असम, झारखंड या फिर महाराष्ट्र। डांडिया जो है ये पॉपुलर डांस है गुजरात का, तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, एक और क्वेश्चन देख लीजिए, 2017 में पूछा कि अब आपके पास वही जैसे देख रहे हो, या तो स्टेट पूछ ली जाएंगी या स्टेट का नाम दे दिया जाएगा, ये बोल दिया जाएगा ये folk dance कौन, मतलब इनमें से वो कौन सा folk dance है जो रिलेट करता है महाराष्ट्र से। 2017 में ये पूछा, छऊ, रोफ, मलखम, तो इनमें से, या फिर फोर्थ ऑप्शन कह रहा है कोई भी नहीं, no option is correct one. तो बेसिकली ये जो डांस फॉर्म है ये एसोसिएटेड है, और इनमें से कौन सा folk dance एसोसिएटेड है महाराष्ट्र से, वो है मलखम। तो option three is the correct answer. मैं इनके बारे में भी डिस्कस करूंगी, ये उड़ीसा से एसोसिएटेड है, ये जम्मू एंड कश्मीर से, बेसिकली क्या है, ये न्यूज़ में भी रहे हैं Current Affairs में, तो मैं दोनों डांस फॉर्म को इस सेशन में लूंगी। एक आइडिया लग गया है ना कैसे आ रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अब चलते हैं Current Affairs पे, अब चलते हैं वो डांस फॉर्म्स पे जो न्यूज़ में रहे हैं और हम वो कवर करेंगे एमसीक्यूज के फॉर्मेट में। पिक्चर्स पे ध्यान देना सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट बात जो मैं बोल रही हूँ, पहले ही बोल रही हूँ, इमेजेस हैं हर एक डांस फॉर्म की हैं, जब वो माइंड में सेव कर लोगे तो फिर कंफ्यूजन नहीं रहेगी और बहुत आसानी से याद हो जाएगा। पिक्चर्स और इमेजेस के through I would say flow charts होते हैं, जैसे डायग्राम्स हो गए, तो ये बहुत एक आसान तरीका है जिससे आप चीज़ों को याद रख सकते हैं लंबे समय तक। फुगड़ी डांस जो है is mainly performed in which region? Kutch, Konkan, Saurashtra, Malwa. तो चार ऑप्शंस हैं, option A B C D. आप बता दीजिए कि फुगड़ी डांस जो है it is mainly performed in which region. अगर आप सोच रहे हो कोंकण रीजन तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हो, ऑप्शन ए ही इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये आप देख रहे हो फुगड़ी डांस जहाँ पर, अ, जो विमेन्स हैं ऐसे सर्कल में they, they are basically performing this Fugdi dance. अब इस डांस के बारे में अगर मैं थोड़ी सी बात करूं तो ये मेनली हिंदू फेस्टिवल हो गए जैसे व्रत, गणेश चतुर्थी, तब ये परफॉर्म किया जाता है जहाँ पे जो विमेन्स हैं they sing and they dance ऐसे सर्कल में, रो में। तो ये एक डांस है जो कि परफॉर्म किया जाता है by womens in Konkan region, Maharashtra में और गोवा में।
ये फोटो माइंड में रखना, ठीक है। चलो अगला डांस, folk dance है। क्वेश्चन में ही बोल दिया है कि ये डांस फॉर्म कर्नाटका से एसोसिएटेड है, नाम है पीली वेश is a folk dance of Karnataka, ठीक है। ये याद रखना है। देखो क्वेश्चन में जो इन्फॉर्मेशन दी गई है ना वो उसको इग्नोर नहीं करना है, वो ये नहीं है कि आंसर रटना है अपने को। क्वेश्चन में भी कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको याद करनी है। क्या पता ऐसे पूछ लिया जाए कि this is a folk dance of, या चार ऑप्शन दे दिए जाए, चार folk dance दे दिए जाए, इनमें से कौन सा कर्नाटका का folk dance है। ये अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही सीखा है आपने। तो ये folk dance है कर्नाटका का, पूछा गया है it is performed during, चार ऑप्शंस है आपके पास, ये कब परफॉर्म किया जाता है? ये परफॉर्म किया जाता है नवरात्रि पे। तो option C is the correct answer. आप ये देख सकते हो इस तरीके का ये डांस फॉर्म है जहां पर आ, जो परफॉर्म करते हैं, बेसिकली ओरिजिनेट अगर मैं बताऊं तो ये उडुपी डिस्ट्रिक्ट में ओरिजिनेट हुआ है ये डांस फॉर्म, जहां पर जो यंग मेल्स हैं they do painting and costuming to to look like a tiger. तो आप देख रहे हो बेसिकली टाइगर जो है वो दुर्गा, जो गॉडेस दुर्गा है उनसे एसोसिएटेड है, तो उसी के ही परफॉर्मेंस जो है दी जाती है। तो it is perform during Navratri. ये इमेज है जहाँ पर टाइगर की पेंटिंग करी जाती है, ये जो यंग मेल्स है वो करते हैं, then they perform this dance, ठीक है। एक डिस्टिंक्ट folk dance है, कर्नाटका से एसोसिएटेड है, डिस्ट्रिक्ट का नाम भी बता दिया, जैसे जन्माष्टमी हो गई तो गणेश चतुर्थी हो गई तब भी ये परफॉर्म किया जाता है, डिस्ट्रिक्ट भी बता दी और होता क्या है इसमें वो भी बता दिया है। तो आ, हाँ, and in the honour of which goddess, तो वो भी ध्यान में रखना, हिंदू गॉडेस दुर्गा के एसोसिएशन में ये डांस होता है, who is associated with the tiger. तो टाइगर की पेंटिंग जो है वो करी जाती है, एक ऐसा कॉस्ट्यूम जो कि टाइगर की तरह लगे, ठीक है। Kanaka Raju, who recently won Padma Shri, is associated with which folk dance? तो आप बता दो, इनको जो रिसेंटली पद्मश्री मिला ये एसोसिएटेड है कौन से folk dance से? चौ, अच्छा संथली नहीं, अच्छा ऑप्शन डी गुसादी, बिल्कुल सही है। तो ये वो folk dance है जिससे ये एसोसिएटेड है। इनकी तस्वीर देख लो, ये है कनका राजू और ये है folk dance जिसकी हम बात कर रहे हैं, गुसादी folk dance. यहाँ पर देखो क्या होता है, ये जो आप कैप देख रहे हो ऊपर, ये पीकॉक्स जो हैं उनके फेदर से बनी हुई है जिसको बोरा कैप बोला जाता है। एंड ये अराउंड you can say पंद्रह सौ, फिफ्टीन हंड्रेड पीकॉक फेदर से बनी हुई ये कैप है। एंड जो एनिमल की जो स्किन से they wrap around themselves. Kanaka Raju जो हैं उनको ये 2021 में पद्मश्री अवार्ड मिला फॉर his contribution. उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है इस डांस फॉर्म को, इस ट्राइबल डांस को प्रिजर्व करने में, इसके ट्रेडिशन को प्रिजर्व करने में, जो कि मेनली परफॉर्म किया जाता है by which tribe, Gond tribe in Telangana. बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये भी ध्यान में रखना कि it is only performed by men.
of the tribe. जो मेन है उस ट्राइब के वो ये परफॉर्म करते हैं दिवाली के बाद, आफ्टर दीपावली, अ, ये यूजुअली परफॉर्म किया जाता है। एंड, अ, ये it is perform by the man, जैसे कि बता दिया, टू इम्प्रेस विमेन, विमेन को इम्प्रेस करने के लिए एंड फाइंड प्रोस्पेक्टिव स्पाउस। तो ये डांस उससे एसोसिएटेड है। एंड किसको अभी रिसेंटली पद्मश्री अवार्ड मिला इस डांस से associated, so as to preserve this tribal dance. कौन सी कम्युनिटी करती है वो भी बता दिया, ठीक है, tribal community. Garba dance of Gujarat is perform during which Hindu festival? बताओ। Garba dance of Gujarat, state का नेम नहीं भूलना है अपने को, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। It is perform during which Hindu festival? ये परफॉर्म किया जाता है ड्यूरिंग नवरात्रि। तो option B is the correct answer. ये आप देख सकते हो गरबा डांस होते हुए कि किस तरीके से गरबा डांस होता है, जहाँ पर आ, जो कि, अ, नवरात्रि जो हिंदू फेस्टिवल है, नौ दिन का त्यौहार, तब ये डांस जो होता है होता है। और ये यून-, अच्छा, यूनेस्को के इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट हमने जब करी है तब भी ये डांस किया था, आपके लिए रिवीजन भी हो गई, और जिन्होंने नहीं देखा वो देख लीजिए। ये डांस कहाँ से ओरिजिनेट हुआ? गुजरात से। ये जो टर्म है गरबा, ये डिराइव हुआ है फ्रॉम अ संस्कृत टर्म गर्भ, जिसका मतलब होता है वूम्ब। तो यहाँ पर क्या होता है, वूम्ब लैम्प या बोल सकते हो गर्भदीप जो है उसके अराउंड जो है परफॉर्म किया जाता है, एंड वो सिंपलाइज, सिंबलाइज करता है फीटस को। और ये जो डांस है ये किसके ऑनर में किया जाता है? गॉडेस दुर्गा, ठीक है। तो गरबा डांस के बारे में बता दिया, और ये क्यों न्यूज़ में था, इससे एसोसिएटेड हमने ये डांस फॉर्म्स में भी हो गया, और यूनेस्को की इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट जब करी उसमें भी हो गया। वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी कर ली है, दोनों कर लिए हैं, वीडियो है देखना ज़रूर। Giddha is a folk dance perform by women in कौन सी स्टेट में गिद्दा जो है परफॉर्म किया जाता है बाय विमेन? पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र या फिर वेस्ट बंगाल। प्रीवियस ईयर में भी ऐसा क्वेश्चन आया हुआ है, पंजाब, ठीक है। तो ये गिद्दा है, गिद्दा है जहाँ पर, अ, सलवार कमीज जो है वो पहनी जाती है, और जो पंजाब की जो विमेंस हैं पंजाब रीजन की, वो ये डांस जो है परफॉर्म करती हैं। एंड, अ, लहंगा चोली, लॉन्ग स्कर्ट होती है विद ब्लाउज एंड दुपट्टा। तो ये गिद्दा डांस आप बोल सकते हो एक फीमेल काउंटर पार्ट ऑफ भंगड़ा, जैसे भंगड़ा परफॉर्म किया जाता है उसी तरीके से ही, अ, फीमेल्स गिद्दा परफॉर्म करती हैं। और ये सियालकोट एरिया जो है पंजाब का, वहाँ से ये डांस जो है वो ओरिजिनेट हुआ है, ठीक है। सुनो, सुनने में ही अच्छा लगना चाहिए, ठीक है। तो it displays the mode of performing Punjabi femininity through dressing and choreography, जैसे आपको पता ही है रिंग डांस है। एंड, uh, या moving on to the next one, अगला है Thiruvathirakkali which is perform by women in Kerala. तो पहले तो ये याद में रख लो कि तिरुवाथिरकल्ली जो है ये परफॉर्म किया जाता है बाय विमेन, कहाँ पर, कौन सी स्टेट में? केरला में। इसको और क्या बोला जाता है और किस नाम से जाना जाता है? It is also known as कथकली नहीं, it is also known as Kaikottikali. Option B is the correct answer. ये आप देख रहे हो विमेन जो हैं ऐसे परफॉर्म करती हैं, आ, इन अ सर्कल और केरला में, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये जो डांस फॉर्म है कई कोटिकली के नाम से भी जाना जाता है। It is perform by the womens in Kerala, dedicated to Shiva, Hindu god Shiva से डेडिकेटेड है ये, जहाँ पर एक जैसे कोई, आ, लीडर हो ग्रुप के, वो एक फर्स्ट लाइन जो है वो गाएँगे और उसके बाद बाकी जो है वो कोरस में उसको रिपीट करती हैं क्लैपिंग और सिंगिंग के थ्रू। आ, ये जो डांस है वो होता है। और डांस जो है, जो डांसर्स हैं वाइल डांसिंग वो एक सर्कुलर पाथ में around a lamp they move. तो it is also popular during Onam and other festivals. तो केरला में जो दूसरे फेस्टिवल्स हो गए ओनम है, तो तब ये डांस जो है वो भी किया जाता है and it is dedicated to god Shiva. Rouf is a highly popular folk dance of, अभी मैंने कहा था ना एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अभी हमने देखा था जहाँ पर, अ, ऑप्शन में से एक था, अ, रोफ। तो ये एक पॉपुलर folk dance है जम्मू एंड कश्मीर का। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। आप ये देख सकते हो, अ, फुटवर्क इसमें रहता है और ये जो, अ, डांस फॉर्म है ये, अ, in the month of Ramadan, तो उस महीने में जब ओकेजन्स होते हैं जैसे ईद उल फितर, तो तब ये परफॉर्म किया जाता है folk dance in Kashmir. And, uh, the dance movements are inspired by bee and its movement towards and away from the flower. तो उससे ये इंस्पायर्ड है, जहाँ पे, अ, जो विमेन डांसर्स हैं facing each other they perform this dance and चक्री जो है कॉम्प्लेक्स फुटस्टेप्स रहते हैं जैसे मैंने आपको बताया, and, uh, woollen gown silver jewellery जो है वो पहनती हैं और इस folk dance को परफॉर्म किया जाता है। कहाँ पर? कश्मीर में। Which district in Odisha is famous for the folk dance Chhau? देखो अभी मैंने आपको इस डांस फॉर्म ये एक ऑप-, एक और ऑप्शन में था और मैंने बताया था ये उड़ीसा से एसोसिएटेड है, लेकिन अब क्वेश्चन है कौन सी डिस्ट्रिक्ट है वो उड़ीसा में जो कि फेमस है इस folk dance के लिए। अगर आप सोच रहे हो पुरी तो आप गलत सोच रहे हो, अगर आप सोच रहे हो मयूरभंज तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हो। ऑप्शन सी ही इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये इस तरीके का डांस है, आप देख सकते हो, जहाँ पर जो रामायण और महाभारत की जो स्टोरीज हैं उसको फीचर किया जाता है, इंडियन लिटरेचर को फीचर किया जाता है अपने डांस फॉर्म के थ्रू, जैसे martial arts, acrobatics and, uh, athletics, तो ये सब भी इसमें होता है। और ये तीन तरीके से होता है बेसिकली, इसके तीन स्टाइल्स हैं। एक है पुरुलिया छऊ वेस्ट बंगाल का, एक है सिराईकेला छऊ ऑफ झारखंड और मयूरभंज छऊ ऑफ उड़ीसा। ये मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। तो मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट जो है नॉर्दर्न पार्ट ऑफ उड़ीसा में, वो फेमस है इस छऊ डांस के लिए, जैसे कि मैंने आपको बताया। क्षेत्रीय पर्व जो है ये folk dance मेनली परफॉर्म किया जाता है during the festival of क्षेत्रीय पर्व। और हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट कि रामायण और महाभारत जो है वो स्टोरीज को डिपिक्ट करते हुए ये डांस फॉर्म होता है, ठीक है। पिक्चर से भी समझ आ रही है ये बात।
Okay, Odissi dance is mentioned in which Sanskrit literature? चलो, ओडिसी डांस जो है वो इनमें से कौन सी संस्कृत लिटरेचर में मेंशन्ड है? अगर आप कह रहे हो नाट्य शास्त्र तो आप बिल्कुल सही कह रहे हो, ऑप्शन डी ही इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नाट्य शास्त्र में है ये। ये देखो इस तरीके का ये डांस फॉर्म होता है एंड ओडिसी डांस, इसको थोड़ा पिक्चर को माइंड में भी आप रख सकते हो। और हिंदुइज्म, जैनिज्म, बुद्धिज्म से एसोसिएटेड है ये, मेनली विमेंस इसको परफॉर्म करती हैं एंड ये स्पेशली वैष्णविज्म आप बोल सकते हो, तो वैसे रिलीजियस स्टोरीज और स्पिरिचुअल आइडियाज़ को ये डिपिक्ट करता है। ये आप डांस फॉर्म भी देख सकते हो, तो थोड़ा आपको वैसे आइडिया भी लग जाएगा। जहाँ पर जो सॉन्ग्स होते हैं वो जो उड़ीसी म्यूज़िक जो है, जो एंशिएंट पोइट्स हैं वो उन, उनके सॉन्ग्स हो गए जो कि राग और ताल पे बेस्ड होते हैं, तो उन सॉन्ग्स पे परफॉर्म किया जाता है। एंड यस, तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। The modern form of Sattriya is associated with which bhakti movement scholar? जल्दी से बता दीजिए। Sattriya dance, it is associated with which bhakti movement scholar? अगर आप कह रहे हो ऑप्शन ए, ये, ये है लगता है, या फिर ऑप्शन डी रविदास, या फिर शंकर देव। शंकरादेव ही इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ऑप्शन ए इज एसोसिएटेड। अब ये देखिए, ये एक डांस है सत्रिय डांस, एंड इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये डांस परफॉर्मेंस जो होती है, ये जो आर्ट है, ये ओरिजिनेट हुआ है जो वैष्णविज्म मोनेस्ट्रीज हैं असम में, कृष्णा सेंटर्ड, उनसे। तो शंकरादेव जो स्कॉलर हैं भक्ति सेंट फिफ्टीन सेंचुरी से, तो who is known for systemizing this dance using the text and introducing drama, expressive dance form, ठीक है, ताकि आप अपना कृष्णा को डिवोशन शो कर सकें, तो उससे एसोसिएटेड है ये। एंड uh, ये सत्रिय जो है dance drama performance, it was also given the status of classical dance sangeet as a status of classical dance Sangeet Natak Akademi in 2000, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कुछ डांस फॉर्म्स जो न्यूज़ में रहे हैं उनको कवर किया है। आई होप आपको ये सेशन अच्छे लग रहे हैं। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। इसी के साथ I Arzoo Kakkar wish everybody a very best of luck. खुश रहें, स्वस्थ रहें और अच्छे से पढ़ें। फिर मिलेंगे एक और नया टॉपिक देखेंगे। Till then happy learning everyone, thank you.